Hello students, welcome to channel Sab kuch know. आज आप लोग पढ़ेंगे class 8 math का Exercise 18b का 5 क्वेश्चन और इससे आगे के क्वेश्चन। इससे पहले वाले वीडियो में आप लोगों ने 18b में 4 क्वेश्चन तक पूरा कंप्लीट वीडियो देखा था। अगर आप लोग चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक करिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए ताकि सभी लोग घर बैठे आसानी से ऑनलाइन पढ़ाई कर सकें। तो देखिए, इसमें हमने बताया था आप लोगों को, दिया क्वेश्चन 5 में छियासठ सेमी चांदी के तार से बराबर नाप के 10 छल्ले बनाना है, प्रत्येक छल्ले का व्यास क्या होगा। तो हमने बताया था आप लोगों को, छल्ला मतलब एक वृत्त समझेंगे, एक गोला समझेंगे। तो कहा है कि छियासठ सेमी चांदी का तार, चांदी के तार का लंबाई दे दिया है और उससे कितने छल्ले बनाना है, 10 बनाना है। कह रहा है प्रत्येक छल्ले का व्यास क्या होगा, तो प्रत्येक छल्ले का व्यास पूछा है। हम लोग क्या करेंगे, पहले एक छल्ला बनाने में कितना चांदी का तार लगेगा, कितना लंबा तार लगेगा, छियासठ तो 10 बनाने में लगा है, तो हम लोग निकालेंगे एक छल्ला बनाने में कितना चांदी लगेगा, कितना लंबा चांदी लगेगा, पहले इसको निकालेंगे, फिर वहां से हम लोग 10 का निकालेंगे। तो लिखते हैं हम लोग क्या लिखेंगे, 10 छल्ले बनाने में लगी चांदी की लंबाई बराबर, देखिए 10 छल्ले बनाने में जो चांदी की लंबाई है वो कितना है, छियासठ सेमी। यहाँ एक बात ये भी ध्यान रखेंगे, एक छल्ला बनाने में कितना चांदी लगेगा, मतलब ये इसके परिधि के बराबर। परिधि क्या होता है, हमने बताया था आप लोगों को, एक सीधी रेखा की लंबाई को लंबाई कहते हैं और एक वृत्त में वृत्त की जो लंबाई होती है ये एक जगह से काट देंगे, वृत्त सीधा होगा तो उसकी लंबाई होगी, वृत्त के लंबाई को परिधि कहते हैं। तो इसके परिधि के बराबर ही एक छल्ला बनाने में चांदी लगेगा। तो हम लोग इसी को निकालते हैं पहले। तो देखिए 10 छल्ले बनाने में लगी चांदी की लंबाई दे दिया है छियासठ सेमी। हम लोग एक छल्ला बनाने का निकालते हैं, लिखेंगे एक छल्ला बनाने में लगी चांदी की लंबाई बराबर एक छल्ला बनाने में कितना चांदी लगेगा हमको अभी वही निकालना है। एक छल्ला बनाने में आप लोग जानते हैं एक वृत्त का जो ये लंबाई होता है टू पाई आर होता है, वृत्त की परिधि होता है, वृत्त की परिधि को ही उसकी लंबाई कहते हैं। तो वृत्त की परिधि टू पाई आर होता है, मतलब एक छल्ला कितने लंबाई का होगा, टू पाई आर लंबाई का होगा। एक छल्ला टू पाई आर लंबाई का होगा। इस टू पाई आर को हमने बताया था पाई डी भी कहते हैं। हमने कहा था परिधि क्या दो फार्मूला, एक टू पाई आर और एक पाई डी। हमने दो फार्मूला बताया था। डी का यूज कब करेंगे व्यास के लिए, और आर का यूज कब करेंगे त्रिज्या के लिए। यहाँ व्यास पूछा तो हम लोग कौन सा फार्मूला लगाएंगे, एक बार लिखते हैं। बराबर हमने लिख दिया छल्ले की परिधि, हम लोग क्या लिखेंगे बराबर छल्ले की परिधि बराबर, देखिए एक छल्ला बनाने में लगी चांदी, कितना चांदी लगेगा छल्ले की परिधि के बराबर। दोनों को हमने एक बराबर दिखाया है। छल्ले की परिधि क्या होता है आप लोग जानते हैं, पाई डी या टू पाई आर होता है। टू पाई आर का हम लोग यूज नहीं कर रहे हैं क्योंकि हमको त्रिज्या नहीं व्यास पूछा है, व्यास निकालना है तो हम लोग पाई डी वाला फार्मूला यूज कर लेंगे। अब देखिए एक छल्ला बनाने में कितना है पाई डी, जबकि दस छल्ले बनाने में इतना दिया है, तो यहां से हम लोग दस छल्ले बनाने में क्या लिखेंगे, हम लोग लिख सकते हैं प्रश्न के अनुसार, यहां लिखेंगे प्रश्नानुसार दस छल्ले बनाने में लगी चांदी बराबर, देखिए दस छल्ले में बना, दस छल्ले बनाने में लगी चांदी कितना होगा, एक छल्ला बनाने में लगा चांदी पाई डी है, तो दस छल्ला क्या करेंगे, दस से हम लोग गुणा करेंगे, दस पाई डी होगा, इतना होगा। देखिए एक छल्ला बनाने में जब पाई डी लग रहा है तो दस छल्ला, दस का गुणा करेंगे इसमें दस पाई डी, और जबकि दस छल्ले बनाने में दे भी दिया है छियासठ सेमी, तो दस पाई डी और छियासठ, दस छल्ले बनाने में लगी चांदी यहाँ देखिए दे दिया छियासठ, तो यहाँ हम लोग रख सकते हैं, यहाँ ऐसे लिखेंगे और इक्वल टेन पाई डी। अब देखिए हम इसको सॉल्व करते हैं जब, तो दस गुणा पाई का मान बाईस बटे सात लिखते हैं और गुणा में डी। आप लोग जानते हैं सॉल्व करना, ये भाग में इधर करेंगे तो गुणा में होगा, और ये दोनों गुणा में है, नीचे आएंगे भाग में होगा, बराबर यहाँ बचेगा डी। सॉल्व करते हैं, बाईस से इसको तीन बार में कैंसिल, सात का तीन में गुणा करेंगे इक्कीस, इक्कीस बटे दस बराबर डी हुआ, डी मतलब व्यास होता है, इक्कीस में दस से भाग करेंगे तो दो दशमलव एक बराबर डी आएगा। इसी को हम लोग लिख सकते हैं डी बराबर दो दशमलव एक सेमी, यही आंसर हो जाएगा। तो इस तरह से क्वेश्चन को सॉल्व करना है, व्यास निकालना था, हमने व्यास आसानी निकाला, बस फार्मूले का यूज करना है। अब हम लोग क्वेश्चन नंबर सिक्स को देखते हैं। ये यहाँ पर क्वेश्चन नंबर सिक्स दिया है, पृथ्वी से चंद्रमा की दूरी लगभग तीन लाख चौरासी हजार किमी है। यदि पृथ्वी के चारों ओर इसका पथ वृत्ताकार हो तो चंद्रमा के पथ की परिधि ज्ञात कीजिए। देखिए क्या कह रहा है, कह रहा है कि पृथ्वी से चंद्रमा की जो दूरी है कितना है, तीन लाख चौरासी हजार किमी है। और कह रहा है कि जो पृथ्वी के चारों इसका पथ है, जो चंद्रमा इसके चारों तरफ चलता है वो कैसा वृत्ताकार होता है उसका पथ। तो कह रहा है चंद्रमा के पथ की, ये जो चंद्रमा एक चक्कर ऐसे लगाएगा उसकी परिधि बताइए। तो देखिए हम लोग कैसे सॉल्व करते हैं इसको। तो हम लोग पहले जो क्वेश्चन में दिया इसको लिख लेंगे, ऐसे लिखेंगे पृथ्वी से चंद्रमा की दूरी। ये देखिए जो पृथ्वी से चंद्रमा की दूरी है ये क्या होगा, यही त्रिज्या होगा। कभी भी देखिए मान लीजिए यहाँ पर प्रकार को रखते हैं और ये दूरी लेके ऐसे एक वृत्त बनाते हैं तो ये यहाँ से यहाँ तक वाला जो दूरी है ये त्रिज्या होगा। तो पृथ्वी से चंद्रमा की दूरी ये क्या होगा, यहाँ लिख लेंगे ब्रैकेट में त्रिज्या बराबर कितना हो जाएगा, क्वेश्चन में दिया है तीन लाख चौरासी हजार किमी। और चंद्रमा के पथ की परिधि को पूछा है तो हम लोग परिधि निकालना जानते हैं, लिखेंगे यहाँ चूंकि यहाँ इसलिए चंद्रमा के पथ की परिधि, परिधि का फार्मूला जानते हैं हम लोग, जब त्रिज्या दिया है तो फार्मूला लिखेंगे टू पाई आर, तो टू इंटू पाई का मान रख लेंगे twenty two upon seven into R का मान देखिए ये दे दिया है तीन लाख चौरासी हजार। इसी को सॉल्व कर लेना है, जो आएगा वही हम लोग आंसर लिखते हैं। तो देखिए इसको सॉल्व जब करते हैं चौबीस तेरह सात सौ चौदह पॉइंट टू नाइन इतना किमी ये आंसर होगा। देखिए क्या करेंगे, ऊपर वाला सबका गुणा करेंगे और जब सात से भाग करेंगे तो इतना ही आएगा। हमने पहले से यहाँ पर किया हुआ था इसलिए हमने इसको लिखा है चौबीस तेरह सात सौ चौदह दशमलव दो नौ किमी। देखिए इसको सॉल्व करते हैं तो इतना ही आता है, यही हमारा आंसर हो जाएगा, यही परिधि होगा। हम लोग क्वेश्चन नंबर सेवन देखते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर सेवन दिया, दो वृत्तों की त्रिज्याओं का अनुपात दो संबंध तीन है, इनके परिधियों का अनुपात ज्ञात कीजिए। त्रिज्याओं का अनुपात दिया, हम लोग मान लेते हैं, माना त्रिज्याएं, माना त्रिज्याएं आर वन तथा आर टू हैं। एक त्रिज्या को हमने आर वन, दूसरे को आर टू मान लिया। कहा है दोनों त्रिज्याओं का अनुपात है इतना, तो हम लोग क्या लिखेंगे, लिखेंगे इसलिए आर वन अनुपात आर टू इक्वल कितना दिया है, दो अनुपात तीन, ये दिया है क्वेश्चन में। तो हम लोग इसी को लिख सकते हैं R one upon R two. आप लोग जानते हैं संबंध का मतलब बटे में लिखते हैं इसको, बराबर ये इसको भी ऐसे लिख लेंगे दो बटा तीन। R one upon R two में अनुपात दिया है दो और तीन का, कहा इनके परिधियों का अनुपात लिखेंगे, इसलिए परिधियों का अनुपात, परिधियों का अनुपात हम लोग क्या लिखेंगे, परिधि आप लोग जानते हैं टू पाई आर होता है, तो टू पाई आर वन लिखेंगे हम लोग। टू पाई परिधियों का अनुपात क्या लिखेंगे, two pi R one upon two pi आर टू, क्योंकि एक को हमने आर वन माना है, दूसरे वाले को are to माना है। परिधि यही होते हैं, two pi r, two pi r नहीं लिख सकते हैं क्योंकि दो वृत्तों का अलग अलग त्रिज्या, दो वृत्त दिए तो एक वृत्त के लिए आर वन हमने एक को are to माना है। अब हम लोग सॉल्व जब करते हैं देखिए तो पाई से पाई कैंसिल करेंगे, दो से दो को cancel, R one upon R two आया, R one upon R two का मान यहाँ देखिए दिया दो बट्टे तीन, R one upon R two जहाँ पर हम लोग लिख सकते हैं दो बट्टे तीन, या इसी को दो अनुपात तीन, यही आंसर हो जाएगा। मतलब परिधियों का अनुपात भी कितना आएगा, दो अनुपात तीन, ये आंसर हो जाएगा। अब हम लोग क्वेश्चन नंबर एट देखते हैं। देखिए यहाँ पर क्वेश्चन नंबर एट दिया, एक वृत्ताकार घास के मैदान के आर पार जाने के दो रास्ते हैं, एक व्यास से होकर और दूसरा परिधि से होकर। यदि इन दोनों रास्तों में इतने मीटर का अंतर हो तो घास के मैदान का व्यास और परिधि ज्ञात कीजिए। कह रहा है कि ये कोई वृत्ताकार घास का मैदान है जिसमें कह रहा है कि इसके आर पार जाने के दो रास्ते हैं, एक तो ऐसे व्यास से होकर जाता है और एक ऐसे परिधि से होकर जाता है। तो कह रहा है कि जब दोनों में अंतर कितने का है, दोनों में सोलह दशमलव चार मीटर का अंतर है। तो कह रहा है कि दो तो घास के मैदान का व्यास भी बताना है और परिधि भी बताना। तो हम लोग क्या करेंगे, दोनों का अंतर दिया तो वहीं से हम लोग शुरू कर देंगे। लिखेंगे क्या, चूंकि दोनों रास्तों में अंतर बराबर, देखिए दोनों रास्तों में अंतर दे दिया है सोलह दशमलव चार मीटर का अंतर है। कह रहा है कि परिधि और व्यास, एक व्यास से होकर और दूसरा परिधि से, परिधि और व्यास में कितने का अंतर है, सोलह दशमलव चार मीटर का। तो हम लोग लिखेंगे परिधि इक्वल क्या होता है, हम लोग जानते हैं परिधि इक्वल होता है टू पाई आर. परिधि क्या होता है, टू पाई आर. और अंतर दिया है देखिए व्यास और परिधि दोनों का अंतर, हम लोग लिखेंगे व्यास इक्वल क्या होता है, व्यास को डी कहते हैं और व्यास इक्वल होता है टू आर, मतलब त्रिज्या का दूना होता है व्यास। ये सब अभी हम लोगों ने फार्मूला लिखा, परिधि टू पाई आर होगा और व्यास टू आर होगा। हमको निकालना क्या है, कहाँ है, यहां से हम लोग प्रश्नानुसार बना सकते हैं।
परिधि व्यास दोनों में अंतर दिया, परिधि देखिए बड़ा होता है व्यास से, तो हम लोग क्या लिखेंगे, प्रश्नानुसार लिखेंगे two pi r minus two r. ये हम लोग क्यों लिखेंगे, देखिए कहाँ है यहाँ क्वेश्चन में, इन दोनों रास्तों में इतने का अंतर हो, एक रास्ता परिधि से जाता है, एक व्यास से। परिधि हमने लिखा टू पाई आर, व्यास हमने लिखा टू आर. कहना है कि दोनों का अंतर यहाँ दे दिया, तो हम लोग दोनों का अंतर मतलब माइनस करेंगे, परिधि में से व्यास को घटाएंगे, परिधि बड़ा होता है तो बराबर लिखेंगे सोलह दशमलव चार, क्योंकि दोनों का अंतर दे दिया है। सॉल्व करते हैं हम लोग तो टू आर टू आर देखिए दो जगह है, कॉमन लेंगे, यहाँ होगा पाई माइनस, यहाँ टू आर हमने निकाल लिया तो एक बचा, और बराबर सोलह दशमलव चार। अब देखिए टू आर इंटू पाई का मान बाईस बटे सात भी होता है, और हमने बताया था तीन दशमलव एक चार भी होता है, तो इसको हम लोग लिख सकते हैं, और माइनस एक बराबर सोलह दशमलव चार, दोनों में से कोई लिख सकते हैं। अब देखिए टू आर है, तीन दशमलव एक चार में से एक को घटाएंगे तो दो दशमलव एक चार होगा, और बराबर सोलह दशमलव चार, ये दोनों गुणा में है, बराबर के जब इधर करते हैं तो भाग में होगा, मतलब हम लोग आर का मान यहां से निकाल सकते हैं। लिखेंगे हम लोग, देखिए आर इक्वल ये सोलह दशमलव चार है, दो और इतना सब गुणा में है, इधर करेंगे तो भाग में होंगे दो गुणे दो दशमलव एक चार। इसको सॉल्व कर लेते हैं, जब सॉल्व करते हैं तो आर इक्वल आएगा, तो आएगा तीन दशमलव आठ तीन, क्वेश्चन में मीटर में दिया है तो मीटर हमारा त्रिज्या आ गया, देखिए तीन दशमलव आठ तीन मीटर। हमको निकालना है व्यास, व्यास आप लोग जानते हैं त्रिज्या का दूना होता है, लिखेंगे इसलिए व्यास इक्वल टू इंटू आर करेंगे, क्योंकि दूना होता है त्रिज्या का जो व्यास होता है। तो हम लोग दो गुणे आर के जगह पर तीन दशमलव आठ तीन लिखेंगे, गुणा जब करते हैं तो सात दशमलव छह छह मीटर, ये हमारा आंसर हो जाएगा, व्यास आया। अभी हमको क्या पूछा था, दो घास के मैदान का व्यास हमने निकाला, परिधि भी पूछा तो परिधि भी हम निकालेंगे। परिधि इक्वल, परिधि इक्वल होता है फार्मूला टू पाई आर या टू या तो पाई डी भी लिख सकते हैं। तो टू पाई आर हम लोग लिखेंगे तो टू इंटू पाई का मान बाईस बटे सात लिखेंगे और इंटू आर का मान देखिए आया है तीन दशमलव आठ तीन, तीन दशमलव आठ तीन। जब इसको सॉल्व करते हैं तो आएगा चौबीस दशमलव जीरो सात मीटर, ये आंसर लिखेंगे। ये ऊपर का पूरा गुणा करेंगे और नीचे सात से भाग देंगे तो इतना आएगा, तो ये परिधि हो जाएगा। तो इस तरह सॉल्व कर लेंगे। अब हम लोग इस प्रश्नावली का 18 बी का लास्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 9 देखते हैं। यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 9 दिया, पृथ्वी की भूमध्य रेखा की लंबाई मतलब परिधि दिया है चालीस हजार चालीस किमी है। यदि इस रेखा के ऊपर सात हजार किमी की ऊंचाई पर एक स्पुतनिक लगातार उड़े तो पृथ्वी का एक चक्कर करने में उसे कितनी दूरी तय करनी पड़ेगी। देखिए क्या कह रहा है, ऐसे समझते हैं। मान लीजिए ये पृथ्वी है, मान लीजिए ये पृथ्वी दिया है, कह रहा भूमध्य रेखा, तो भूमध्य रेखा जो होगा, पृथ्वी गोल होता है तो उसके चारों तरफ ऐसे होगा भूमध्य रेखा। मान लीजिए ऐसे हम लोग बनाते हैं भूमध्य रेखा क्या है, ऐसे चारों तरफ गोल में होगा भूमध्य रेखा। तो मतलब भूमध्य रेखा क्या है, उसकी ये इसकी परिधि हो जाएगी। भूमध्य रेखा क्या होगी, इसकी परिधि हो जाएगी पृथ्वी की, जो कि दिया है इतना किमी। तो परिधि जब दे दिया है भूमध्य रेखा मतलब पृथ्वी के चारों तरफ ऐसे ये होगा ऐसे गोल में, तो वही परिधि हो गया। यदि कह रहा है इस रेखा के ऊपर सात हजार किमी की ऊंचाई पर एक स्पुतनिक, अब कह रहा है इसके ऊपर, मान लीजिए यहाँ कहीं, इस पर फिगर तो बना नहीं पाएंगे हम लोग, स्पुतनिक मतलब जहाज समझ सकते हैं। कह रहा है कि सात हजार किमी की ऊंचाई पर एक स्पुतनिक लगातार उड़े, अगर कह रहा है कि लगातार वो उड़ता रहे, यहां से हम लोग समझते हैं, मान लीजिए इसके ऊपर इधर उड़ रहा है कहीं सात हजार किमी की दूरी पर, इससे सात हजार किमी की दूरी पर जब उड़ रहा है ऐसे ऐसे उड़ेगा वो, देखिए तो हम लोग क्या करेंगे, सात हजार किमी की ऊंचाई पर स्पुतनिक उड़ रहा है, कह रहा है पृथ्वी का एक चक्कर करने में उसे कितनी दूरी तय करनी पड़ेगी, मतलब इसका क्या बताना है, परिधि बताना है। तो हम लोग देखते हैं पहले, कह रहा है भूमध्य, <coughs> ये भूमध्य रेखा है जो पृथ्वी की परिधि दे दिया है, हम लोग इसको कैसे लिखेंगे इसको देखते हैं। यहाँ लिखेंगे पृथ्वी की परिधि, जो भूमध्य रेखा है वो पृथ्वी की परिधि है, पृथ्वी की परिधि दे दिया है चालीस हजार चालीस किमी। हम लोग क्या लिखेंगे, जो स्पुतनिक उड़ रहा है परिधि को ऐसे हम लोग लिख सकते हैं, पृथ्वी की जो परिधि है टू पाई आर इक्वल दे दिया है कितना, चालीस हजार चालीस किमी। हम लोग यहां से आर निकाल सकते हैं, दो गुणे बाईस बटे सात पाई का मान रखेंगे गुणे आर बराबर चालीस हजार चालीस। देखिए सॉल्व करते हैं तो भाग में उधर करेंगे गुणा में, गुणा वाले को भाग में, यहां से आर निकलेगा, आर इक्वल हो जाएगा चालीस हजार चालीस गुणे सात, सात भाग में था ऊपर गुणा में, और ये दोनों गुणा में थे नीचे भाग में होंगे, तो आर इक्वल तो ये आएगा देखिए छह तीन सात जीरो किमी। इसका आप लोग गुणा करेंगे और इससे भाग करेंगे, गुणा करने के बाद तो इतना आएगा। त्रिज्या हमको मिल गया, इसका त्रिज्या मिल गया, और ये त्रिज्या इतना है, मतलब जो ये स्पुतनिक उड़ रहा है इसका जब त्रिज्या लेंगे तो ये पूरा यहां तक का त्रिज्या होगा। यहां तक का हमको त्रिज्या मान लीजिए पृथ्वी का मिल गया कितना, छह तीन सात जीरो। ध्यान दीजिएगा यहां से यहां तक का त्रिज्या हमको मिल गया। और स्पुतनिक जो उड़ रहा है यहां से यहां तक का दूरी सात हजार किमी है, मतलब ये इसका त्रिज्या अब क्या हो जाएगा, इसका त्रिज्या होगा देखिए सात हजार और छह हजार तीन सौ सत्तर दोनों जोड़ के त्रिज्या होगा, ये पूरा होगा। तो हम लोग लिखेंगे स्पुतनिक के लिए त्रिज्या। अब देखिए यहां हमने त्रिज्या आर मान लिया तो इसके लिए त्रिज्या आर वन लिखते हैं। स्पुतनिक के लिए त्रिज्या आर वन इक्वल क्या हो जाएगा, इतना दूरी देखिए छह हजार तीन सौ सत्तर है और कितने दूरी पर ये है सात हजार पर, दोनों दूरी जोड़ लेंगे वो त्रिज्या होगा इसका। तो जोड़ेंगे तो सात छह तेरह हजार तीन सौ सत्तर किमी, ये हो गया स्पुतनिक के लिए त्रिज्या आर वन। अब हम लोग स्पुतनिक का पूछा है क्या, एक चक्कर करने में कितनी दूरी, तो एक चक्कर करने में मतलब परिधि निकाल लेंगे हम लोग इसका। तो देखते हैं फिगर को हम लोग यहां से हटाते हैं। अब लिखेंगे एक चक्कर में, एक चक्कर में स्पुतनिक द्वारा चली गई दूरी बराबर परिधि होगा, बराबर। देखिए एक चक्कर में स्पुतनिक द्वारा चली गई दूरी, स्पुतनिक का पूछा है एक चक्कर में कितना दूरी चलेगा, तो स्पुतनिक द्वारा चली गई जो दूरी होगी परिधि होगी। परिधि का फार्मूला लिखते हैं टू पाई आर होता है, हम लोग आर वन लेंगे क्योंकि यहाँ आर वन उसका त्रिज्या हमने माना है। सॉल्व करते हैं इसको, दो गुणे पाई का मान बाईस बटे सात लिखेंगे, गुणे आर वन हमने निकाला है यहाँ तेरह हजार तीन सौ सत्तर, तेरह हजार तीन सौ सत्तर। सॉल्व जब इसको हम लोग करते हैं तो देखते हैं हम, तो देखिए सॉल्व करने के बाद इतना आता है, यही आंसर हो जाएगा। क्या करना है, ऊपर वाले संख्याओं का गुणा करेंगे, जितना आएगा उसमें सात से भाग करेंगे तो इतना आएगा। तो इस तरह से क्वेश्चन सॉल्व कर लेंगे। ये प्रश्नावली 18B आज कंप्लीट हुआ। अगले पार्ट में आप लोग 18C और उसका इंट्रोडक्शन देखेंगे। आज के लिए बस इतना ही।